तो आज हम रोड के components के बारे में बात करने वाले हैं। देखेंगे एक एक करके कि Carriage way क्या होता है, shoulder क्या होता है, Kerb क्या होता है, एक एक करके देखने वाले हैं। तो पूरे लास्ट तक आप बने रहिएगा video पे। उससे पहले आप channel को Subscribe कर सकते हैं, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लें। इस channel पे आपको Civil Engineering से रिलेटेड पूरा videos मिलेंगे, सॉफ्टवेयर ट्यूटोरियल्स भी और Construction के practical videos भी। तो आप channel को Subscribe करके channel के साथ जुड़ सकते हैं। तो चलिए एक एक करके समझते हैं। तो अब बात करते हैं Carriage way क्या होता है। ये जो आप स्पेस देख रहे हैं जिसमें व्हीकल चल रही है, बस इतना ही एरिया जिसमें व्हीकल ट्रेवल कर रही है उसे हम Carriage way बोलते हैं। सिंगल लेन के लिए हम Carriage way 3.75 मीटर तक लेते हैं। अगर डबल लेन के लिए हम लें तो 7 मीटर तक हम लेते हैं, अगर उसमें कर्व नहीं है तो। और अगर कर्व है तो 7.5 मीटर तक हम इसका विड्थ लेते हैं। अगर मल्टी लेन है तो पर लेन 3.5 मीटर तक हम लेते हैं। अब हम बात करते हैं shoulder के बारे में। ये इमरजेंसी लेन होता है। अगर किसी व्हीकल को, किसी कार बाइक को रुकना है तो वो तो रोड के बीच में रुक नहीं सकता है। अगर कोई अगर रुकता है तो पीछे से कोई ठोक देगा। और हर जगह आपको रोड के साइड में आपको तो हर जगह स्पेस नहीं मिलेगा कि आप वहाँ पे व्हीकल रोक सकते हो, सेल्फी ले सकते हैं। इसीलिए इमरजेंसी लेन बनाया जाता है जिसे हम shoulder बोलते हैं। Carriage way ख़त्म होने के बाद shoulder होता है। इसका मिनिमम विड्थ 2.5 मीटर हम लेते हैं। हालांकि ड्राइंग में मेंशन होता है कि क्या विड्थ लेना है। अब बात करते हैं Kerb क्या होता है। ये बाउंड्री को शो करता है। ये पेवमेंट और shoulder के बीच में हो सकता है, पेवमेंट और फुट फुटपाथ के बीच में हो सकता है, पेवमेंट और median के बीच में हो सकता है। जैसा कि आप पिक्चर में देख रहे हैं, आपने highway में भी ऐसा देखा होगा, तो इसे Kerb बोलते हैं। अब बात करते हैं median क्या होता है। Highway पे दो रास्ते होते हैं, एक जाने वाला एक आने वाला, तो दोनों को ये सेपरेट करता है। बीच में आप highway के बीच में आप देखे होंगे कि जहाँ पेड़ पौधा रहता है वो एरिया को median बोलते हैं। Median के साइड साइड में Kerb होता है, जो अभी मैंने आपको बताया। तो बीच वाला जो पोर्शन होता है जिसमें पेड़ पौधा होता है उसे हम median बोलते हैं। इसे ट्रैफिक सेपरेटर भी हम बोलते हैं। तो highway के लिए इसका विड्थ 5 मीटर लेते हैं, लेकिन अगर स्पेस नहीं है तो हम 3 मीटर तक भी लेते हैं, लेकिन अगर ज़्यादा स्पेस है तो 5 मीटर तक लेते हैं। तो बात करते हैं कि कैम्बर क्या होता है। ये जो रोड के बीच में आप राइज पोर्शन देख रहे हैं, यहाँ जो यहाँ पे जो स्लोप दिया गया है, जो ढलान है, उसे हम कैम्बर बोलते हैं। इसे हम इसे हम क्रॉस स्लोप भी बोलते हैं। इसका देने का मेन पर्पस होता है कि बारिश का जो भी पानी आता है वो स्लोप के कारण, ढलान के कारण वो पानी साइड होकर निकल जाता है। अगर पानी रोड में रुका तब तो रोड ख़राब हो जाएगा, इसीलिए कैम्बर दिया जाता है।
Right to वे क्या होता है? रोड का जो पूरा विड्थ होता है उसे हम Right to वे बोलते हैं, जिसके अंदर shoulder, फुटपाथ, गार्ड रेल्स सब आ जाते हैं, उसे हम Right to वे बोलते हैं। अब बात करते हैं Road Margins क्या होता है। रोड के लेफ़्ट और राइट में कुछ मार्जिन रखा जाता है, इसीलिए रखा जाता है कि आप वहाँ कोई Construction नहीं कर सकते हैं, वो रोड का एरिया होता है। मान लीजिए रोड के बाद पाँच मीटर मार्जिन रखा गया तो आप वहाँ कुछ भी Construction आप नहीं कर सकते हैं, वो पूरा रोड का एरिया हो जाता है। बाद में बस के लिए जो बेस बनाते हैं, रुकने के लिए जो बे बनाते हैं, साइकिल ट्रैक्स जो बनाते हैं, फुटपाथ जो बनाते हैं, गार्ड रेल्स हम लगाते हैं, तो सारा इसी मार्जिन के अंदर में आ जाता है। गार्ड रेल्स क्या होते हैं, ये जो आप पिक्चर में देख रहे हैं, ये shoulder के बाद दिया जाता है, इसे हम गार्ड रेल्स बोलते हैं। इसका देने का मेन कारण यही होता है कि बीच में चलती रोड में कोई एनिमल ना आ जाए, कोई और अचानक से रोड में ना आ जाए, इसीलिए इसको देना ज़रूरी होता है।